यूट्यूब पे स्पॉन्सरशिप मिलती है मुझे पाँच सौ रुपये में तीन वीडियो बनानी थी मुझे। छह साल पहले मेरे जेब में एक रुपए भी नहीं हुआ करते थे। मैं एक सिलेंडर के ऊपर दो बाल्टियां रख के उसके बीच में हेडफोन लगा के वहां पे अपना फोन फंसा के मैं शूट करता था। जो मेरी करीब साढ़े सात हजार रुपए की पेमेंट आई थी वो बहुत अमेजिंग फीलिंग थी। पचास हजार के करीब थे, वो मैंने लगाई ट्रेडिंग के लिए और मेरा लॉस हो गया। इस बार मैंने equity trading स्टार्ट की और अब मेरा धीरे धीरे प्रॉफिट होने लगा। मेरा नाम Aman Chaudhary है, मैं बिहार से ही हूँ। मेरा जन्म दिल्ली में हुआ है, बट मेरे जो पेरेंट्स थे वो बिहार से ही यहाँ पे आए थे। और स्कूल के टाइम पे जो है मुझे, जैसे हर बच्चे का होता है कि भाई मुझे आज ये बनना है, कल वो बनना है, मेरा भी वही सपना था कि कुछ ना कुछ तो करना है। बट हम जो फैमिली से आते हैं वो एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं। 2017 में जब मैंने अपना ट्वेल्थ कंप्लीट कर लिया था, उसके बाद रिजल्ट आने के बाद और कॉलेज ज्वाइन करने से पहले जो बीच में टाइम बचता है, उस टाइम को मैंने यूटिलाइज करने के लिए सोचा था कि मैं क्यों ना यूट्यूब शुरू कर दूँ। वहां से मेरी यूट्यूब की जर्नी स्टार्ट होती है। पहले तो मैं सिर्फ फालतू की वीडियोस डाल रहा था, मुझे नहीं पता था वहां पे कोई पैसे भी कमाए जा सकते हैं या कुछ भी ऐसा होता है, मुझे कोई आइडिया नहीं था। मैं वहां पे बस रैंडम वीडियोस डाल रहा था, जैसे आज मैंने कुकिंग की डाल दी, कभी मैंने ब्लॉग डाल दिया, कभी मैं टेक की वीडियोस बना रहा हूँ। अब टेक की वीडियोस की मैं इसलिए बना रहा था क्योंकि मुझे बचपन से ना टेक में बहुत इंटरेस्ट था। मैं गैजेट्स को परचेज करता रहता था, उसको यूज़ करता था, अलग-अलग टाइप के टेक की वीडियोस मैं देखता था, मतलब डीप टेक जो होती है वो मेरा इंटरेस्ट था। 2018 आता है और ये टाइम जो था बहुत ही ज़्यादा ख़राब था मेरे लिए। हुआ कुछ ऐसा, एक दिन मैं शाम को नॉर्मली जैसे मैं बैठता हूँ अपने पेरेंट्स के साथ, मैं वैसे ही बैठा था। पापा आते हैं, उनका चेहरा नॉर्मल नहीं लग रहा था, वो थोड़े उदास से लग रहे थे। फिर एक से दो दिन के बाद हमें पता चलता है कि पापा की जॉब नहीं रही है और तब मुझे रियलाइज़ होता है कि अब घर का बड़ा बेटे होने के अकॉर्डिंग मुझे कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा जिससे मैं भी अपनी फैमिली को सपोर्ट कर सकूं। और तब मेरे दिमाग में आता है क्यों ना ऑनलाइन पैसे कमाए जाए। फिर मैंने अपना वही जो मेरा कुछ दो साल तीन साल पुराना एक लेनोवो का फ़ोन था जो कि टच स्क्रीन था बट पुराना था, उसको मैंने यूज़ करना शुरू किया और मैंने उस पर चेक किया how to make money online. मुझे वहाँ पे बहुत सारी वीडियोस मिली। काफ़ी सारी वीडियोस तो काम की नहीं भी होती हैं, बट बहुत सारी रिसर्च करने के बाद और काफ़ी वीडियोस देखने के बाद मुझे बहुत सारी पता चला तरीके कि आप कैसे ऑनलाइन पैसे कमा सकते हो। फिर मेरी स्टार्ट होती है जर्नी ऑनलाइन पैसे कमाने की। मुझे पता चलता है ब्लॉगिंग के बारे में, बट ब्लॉगिंग करने में ना, करने को तो आप आज से कर सकते हो, इन्वेस्टमेंट भी आपको थोड़ी सी लगेगी, लेकिन उसका रिजल्ट मिलने में छः से छः महीने से लेकर साल भर तक का वक्त लग सकता है। और मेरे पास इतना वक्त नहीं था क्योंकि मुझे अपनी फैमिली को अभी और आज से सपोर्ट करना था। तो मैं और तरीके ढूंढता हूं कि जिससे मैं जल्दी और ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमा सकूं। अब मेरी शुरुआत होती है कंटेंट राइटिंग की। इसके बारे में चेक करने के लिए भी मैं यूट्यूब पे ही जाता हूं और मैं वहां पे फिर से सर्च करता हूं कि कैसे हम क्लाइंट्स ढूंढ सकते हैं अपने कंटेंट राइटिंग के लिए।
तब मुझे पता चलता है कि जो फेसबुक पे मैं 2014-15 में फोटोज अपलोड करता था, उसको आज हम यूज कर सकते हैं फेसबुक से क्लाइंट्स ढूंढने के लिए। तो मैं फटाफट से गया, वही अपना पुराना भाई जो फेसबुक था उस पर गया, मैं उसका पासवर्ड तक भूल चुका था आज, बट मैंने फॉरगेट पासवर्ड करके जो भी है लॉगिन किया और मैंने सर्च किया फेसबुक ग्रुप्स जो कि कंटेंट राइटिंग से रिलेटेड थे। तो मैंने ऐसे कुछ 10-15 ग्रुप्स को ज्वाइन कर लिया जो कि एक्टिव ग्रुप्स थे। तो मैंने उनको ज्वाइन किया और साथ ही साथ फिर मैंने वहां पे पोस्ट भी डाले कि मैं एक कंटेंट राइटर हूं, मेरे को इतना एक्सपीरियंस है, और अपना पोस्ट कर दिया। साथ ही साथ मैंने ये भी देखा कि वहां पे बहुत सारे ऐसे लोग थे जिनकी जिन्होंने अपने कंटेंट राइटिंग की रिक्वायरमेंट्स को डाला हुआ था। तो मैं उन सबको रीच आउट करता हूँ। मैंने लगभग 20 से 25 लोगों को वहां पे मैसेज कर दिया। एक दिन गुजरा, दो दिन गुजरा, मुझे अभी तक कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिला था। मैं वेट कर रहा था कि मुझे कब रिस्पॉन्स मिलेगा, मेरे से रहा नहीं जा रहा था क्योंकि मुझे अब जल्द से जल्द पैसे कमाने थे। फाइनली तीन दिन के बाद मुझे दो लोगों का मैसेज आता है कि हाँ, हमें रिक्वायरमेंट है। फिर उन्होंने मुझे बोला कि आप अपने जो भी आपके कंटेंट है उनके मुझे सैंपल्स भेज दो। तो मैंने ज़्यादा देरी ना करते हुए तुरंत मैंने रिप्लाई दे दिया था जैसे ही मैसेज आया, और मैंने अपने सैंपल्स उनको ईमेल कर दिया। अब मुझे नहीं पता था एक प्रोफेशनल ईमेल कैसे करते हैं, बट मैंने एक नॉर्मल सा सब्जेक्ट डाला कि कंटेंट राइटिंग सैंपल्स, और मैंने अपने चार सैंपल्स उनको भेज दिए। तो कुछ देर के बाद उनका रिवर्ट आता है कि हाँ, आपका सैंपल हमें अच्छा लगा, और उन्होंने मुझे काम दे दिया। अब एक चीज़ यहाँ पे ये थी, उन्होंने मुझे जो पैसे ऑफर किए थे वो था 25 PPW। अब मुझे PPW भी उस टाइम पे नहीं पता था। PPW का मतलब पैसा पर वर्ड। तो मैंने अपना पहला कंटेंट उस दिन लिखा जिसके मुझे मिले ढाई सौ रुपये। ढाई सौ रुपये मुझे मिले थे और वो ढाई सौ रुपये शाम को मेरे अकाउंट में क्रेडिट हो गए थे, और वो बहुत ही मतलब अमेजिंग फीलिंग थी जो मेरे को आई थी। और उस दिन मैंने सोच लिया था कि अगर मैं एक दिन के अभी ढाई सौ रुपये कमा रहा हूँ तो धीरे धीरे ये जर्नी लाखों तक भी जा सकती है। और वहां से मेरी कंटेंट राइटिंग की जर्नी स्टार्ट हो गई। धीरे धीरे मैंने जो है बहुत सारे क्लाइंट्स को इकट्ठा तो कर लिया। अब मेरे पे बहुत ज़्यादा काम आ चुका था, मैं सबके काम नहीं कर सकता था, तो इसलिए मैंने भी कुछ राइटर्स को हायर कर लिया जो मेरे अंडर में काम करने लगे। तो मुझे उनका भी कुछ कमीशन मिल जाता था और साथ ही साथ मैं तो अपनी राइटिंग कर ही रहा था। तो मेरी जीरो से जो अर्निंग थी ना, वो अब मेरी ट्वेंटी थाउजेंड पर मंथ तक जा चुकी थी। तो यहाँ तक तो अब मैं कमाने लग गया था। अब साथ में मैंने जो है एक्सप्लोर किया कि हम अपनी ऐप के थ्रू भी पैसे कमा सकते हैं। तो अब मैंने सोचा क्यों ना हम अपनी खुद की एक एप्लीकेशन भी बनाएं। तो फाइनली मैंने जो है कुछ पाँच सौ रुपये के इन्वेस्ट किया और एक बंदे से एप्लीकेशन बनवाया और एक यूट्यूबर से जो है ना चार सौ पाँच सौ रुपये में उसको प्रमोट करवाया, जिससे मुझे एडसेंस के थ्रू अर्निंग हुई और वो थी अप्रोक्स 113 डॉलर्स की। अब क्योंकि मैं उस टाइम पे 18 साल का नहीं हुआ था और मेरे पास एक बैंक अकाउंट भी नहीं था, तो मैं पापा का बैंक अकाउंट यूज कर रहा था। तो मैंने पापा को बताया कि मेरी एक पेमेंट आने वाली है जो कि मैंने पहली अर्निंग की थी डॉलर्स में 113 डॉलर्स। तो वो मैंने पापा को बताया, तो उनको लगा कि हाँ ऐसे ही होगा, ठीक है कुछ होगा, क्योंकि उनको भरोसा नहीं था कि हाँ यूएस के डॉलर्स की मैं अर्निंग यहाँ से घर बैठे अभी कर रहा हूँ।
क्योंकि उस टाइम पे ऑब्वियसली पापा के टाइम पे ये थोड़ी होता था कि ऐप बना के आप पैसे कमा सकते हो, ये तो आज के डेट में होता है। तो हम लोग साथ में बैंक गए थे और मुझे याद है कि जब वहाँ पे पेमेंट के लिए उन्होंने फॉर्म फिल किया था तो वो एक अलग ही फीलिंग थी, जो मेरी करीब साढ़े सात हज़ार रुपये की पेमेंट आई थी, वो बहुत अमेजिंग फीलिंग थी और मैं उसको आज भी जब फील करता हूँ मज़ा आ जाता है, चेहरे पे स्माइल आ जाती है। अब एक तरीका मुझे और मिल चुका था ऐप से पैसे कमाने का, बट ऐप से पैसे कमाना जो है ना लॉन्ग टर्म तक के लिए सस्टेनेबल मेरे लिए नहीं था, क्योंकि मैंने एक ऐसी छोटी मोटी ऐप बनाई थी पाँच सौ रुपये में। तो मैं सोचा इसको तो फिलहाल के लिए साइड करते हैं और तरीके ढूंढते हैं पैसे कमाने के। अब धीरे धीरे मुझे यूट्यूब से भी अर्निंग होने लग गई थी, मेरा धीरे धीरे यूट्यूब भी ग्रो कर रहा था, तो मैं अपने यूट्यूब पे भी वीडियोस डाल के वहां से भी मैं पैसे कमा रहा था। अब मुझे यूट्यूब पे एक स्पॉन्सरशिप मिलती है, यूट्यूब पे स्पॉन्सरशिप मिलती है मुझे पाँच सौ रुपये में तीन वीडियो बनानी थी मुझे, पाँच सौ रुपये में तीन वीडियो, वो मैंने बनाई और वहां से मुझे बूम मिलता है, क्योंकि वो मेरी वीडियो जो है ना एक लाख लगभग व्यूज उस पर आ जाते हैं, जिससे मुझे करीब पाँच हज़ार सब्सक्राइबर मिल जाते हैं पाँच दिन में, एक हज़ार एक दिन में सब्सक्राइबर मिल रहे थे। तो वहां से मेरी यूट्यूब की भी जर्नी स्टार्ट हो जाती है। और एक अपॉर्चुनिटी मैंने ये मिस नहीं की, अगर मैं वो पाँच सौ रुपये में तीन वीडियो नहीं बनाता ना तो शायद वो मेरे एक लाख व्यूज़ नहीं आए होते, जिससे मुझे वहाँ पे एक्सपोनेंशियल ग्रोथ नहीं मिली होती। तो वो एक प्लस पॉइंट था, वहाँ से ग्रोथ मिली। फिर मैंने जो अर्निंग की वीडियोस डालनी शुरू की, क्योंकि जो मेरी वीडियोस पे व्यू आए थे वो अर्निंग के ही आए थे। अब मैंने ये सोचा कि जब मैं खुद पैसे कमा रहा हूँ, मैं 18 से 20 साल का था उस टाइम पे, लगभग 19 साल का था मैं उस टाइम पे। मेरे जैसे बहुत सारे लोग हैं जिनको ऑनलाइन पैसा कमाना है, उनको तरीके नहीं मिल रहे हैं या फिर उनको पता नहीं है कि पैसे कैसे कमाने हैं। बट मुझे पता है, मैंने बहुत तरीकों से पैसे कमाया है, तो मैं सोचा भाई इस पे वीडियोस बनाते हैं और मैंने ऑनलाइन अर्निंग की वीडियोस बनाना शुरू कर दिया। और मैं अभी तक अपने उसी पुराने फ़ोन से जो है काम कर रहा था। अब मुझे ज़रूरत थी एक कैमरा लेने की, तो अब मैं धीरे धीरे ऑब्वियस सी बात है मैं पैसे कमा रहा था, तो मैंने अपने पैसों से एक कैमरा परचेज किया। अब मैं कैमरे से वीडियोस बनाने लग गया था। तो अब जो मेरी जीरो से अर्निंग थी ना वो approx fifty sixty thousand per month तक पहुंच गई थी। तो बैंक में बैलेंस भी थोड़ा थोड़ा आ रहा था और चेहरे पे थोड़ी स्माइल भी आ रही थी अब, क्योंकि जेब में पैसा आ रहा था। अब इसके बाद मैंने सोचा ये सब चीज़ें तो चल रही है, अब साथ में और भी कुछ किया जाए। तो साथ में मैंने और भी बहुत कुछ ट्राई किए, जैसे मैंने एफिलिएट मार्केटिंग के लिए ट्राई किया, मैंने इंस्टाग्राम पे ट्राई किया, और भी बहुत तरीकों से मैंने पैसे कमाने की कोशिश की, जिस जिस तरीके से मैं कमा सकता था। मैंने हर तरीके को ट्राई किया और मैंने हर तरीके से कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत पैसे कमाए। अब मैं यहाँ पे शिफ्ट करता रहा और अलग-अलग चीज़ों में, क्योंकि मुझे और तरीकों से पैसे कमाने का सीखना भी था और मुझे सिखाना भी था। तो मैंने स्टार्ट किया ट्रेडिंग करना। अब ट्रेडिंग करने के लिए ना बहुत वक्त भी लगता है, सीखना पड़ता है उसको, क्योंकि अगर आप बिना सीखे ट्रेडिंग करने चले जाओगे तो डेफिनेटली आपका पैसा जीरो ही बनेगा। तो मैंने ट्रेडिंग करना शुरू किया और ट्रेडिंग के लिए मैंने पैसे निकाले, पचास हज़ार के करीब थे, वो मैंने लगाए ट्रेडिंग के लिए और मेरा लॉस हो गया, क्योंकि मैं इतना अभी एक्सपीरियंस नहीं हुआ था कि मैं ट्रेडिंग में पैसा कमाना शुरू कर पाऊँ।
तो मैं बहुत दुखी हुआ इस बार, क्योंकि मेरे वो पचास हज़ार जो थे मैंने बहुत मेहनत से कमाए थे और वो एक झटके में डूब गए। अब मुझे फिर से इसको सीखना था, क्योंकि सीखा नहीं था मैंने सही से, मुझे इसको फिर से सीखना था। अब इस बार मैंने प्रॉपर अपना टाइम दिया, मैं इसको घंटों तक सीखता गया, मैंने बहुत सारी वीडियोस देखी, बहुत अलग अलग यूट्यूबर्स की वीडियोस देखी, हर बंदा अलग चीज़ बता रहा है। तो मुझे इस बार खुद की स्ट्रेटेजी खुद बनानी थी। तो मैंने अपनी स्ट्रेटेजीज बनाई, मैंने अपनी स्ट्रेटेजीज पे काम किया और मैंने फिर ट्रेडिंग स्टार्ट की। इस बार मैंने equity trading स्टार्ट की। equity trading में यह होता है कि आपके जो है लॉस के चांसेस कम हो जाते हैं और अब मेरा धीरे धीरे प्रॉफिट होने लगा। अब मेरी जो पहली वहां पे ट्रेडिंग की प्रॉफिट थी वो करीब तेरह सौ रुपये थी एक दिन की। एक दिन की अगर मैं तेरह सौ रुपये प्रॉफिट बना पा रहा था, यानी कि अगर बीस दिन का ट्रेड होता है तो छब्बीस हजार रुपये मैं ट्रेडिंग से बना सकता था। और फिर मैंने सोचा इसको अब मैं यूट्यूब पे भी लेके जाऊं और लोगों को भी सिखाऊं। तो मैंने आगे जाके जो है लोगों को भी वीडियोस बना के सिखाया कि कैसे आप जो है ट्रेडिंग को कर सकते हो, क्या क्या आपको टिप्स को फॉलो करने हैं, ये सब मैंने बताया, कौन सी आपको एप्लीकेशंस यूज करनी है, आपको ब्रोकरेज क्या होता है, आपको क्या एक्स्ट्रा चार्जेस पे करने पड़ सकते हैं, ये सब मैंने बताया उनको। तो धीरे धीरे जो है ट्रेडिंग में भी ग्रोथ मिल रही थी और साथ ही साथ मैं इन्वेस्टमेंट्स भी कर रहा था। तो अब ट्रेडिंग का पोर्टफोलियो भी अलग चल रहा है, जो मेरा यूट्यूब है वो भी चल रहा है। अब जमाना आ चुका था एआई का, अब मुझे एआई का भी यूज करना था और मुझे उससे भी पैसे कमाने थे। तो मैं ढूंढने लग गया कि अब एआई के थ्रू पैसे कैसे कमा सकते हैं। तब मुझे बहुत सारी चीज़ें पता चलती है, जैसे मैं फिर से यूट्यूब पे ही गया, क्योंकि यूट्यूब ही है जिसने मुझे आज तक सिखाया है और आपको भी सिखाएगा। तो मैं यूट्यूब पे गया और मैंने फिर से सर्च किया कि एआई के थ्रू हम पैसे कैसे कमा सकते हैं। तो मुझे बहुत सारी लिस्ट मिलती है। भाई चैट जीपीटी नया नया वायरल हुआ था तो उसने बताया कि आप एआई का यूज़ करके वेबसाइट्स बना सकते हो, एआई का यूज़ करके आप लोगों के लिए जो है वॉइस एडिटिंग कर सकते हो, आप उनके लिए वीडियोस को एडिट कर सकते हो, उनके लिए थंबनेल्स की एडिटिंग कर सकते हो और ऐसे बहुत सारे आप काम कर सकते हो। एआई के थ्रू जो है आप कार्टून एनिमेशंस क्रिएट कर सकते हो, जो कि आपको पता है यूट्यूब पे बहुत बच्चे देखते हैं, तो आप वो वीडियोस बना के भी पैसे कमा सकते हो। तो एआई को भी मैंने यूज करना शुरू कर दिया अपनी लाइफ में। इस तरीके से मैंने अलग-अलग तरीकों से जो है डेढ़ से दो लाख रुपए महीने के कमाने शुरू कर दिए और मैंने लोगों को भी बताना शुरू कर दिया कि हाँ, आप भी ऑनलाइन पैसे कमा सकते हो। तो अब जब मैं याद करता हूँ कि मैं छह साल पहले क्या कर रहा था और अब मैं क्या कर रहा हूँ, तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस मुझे दिखता है। तो अब आ चुका था 2022, जिस टाइम पे मैं थोड़ा बहुत कमाना शुरू कर चुका था। पापा की बाइक बहुत पुरानी हो गई थी, करीब 11 या 12 साल की वो बाइक हो चुकी थी और उसको बार बार उसको रिपेयर कराना पड़ता था। तो मैंने सोचा इस बार क्यों ना पापा को बाइक गिफ्ट कर ही दी जाए। तो मैं फटाफट से पापा को लेके गया। मैंने उनको बताया भी नहीं कि मैं उनको कहाँ लेके जा रहा हूँ और मैंने उनको बोला कि आपको यहाँ पे जो बाइक पसंद आ रही है आप यहाँ पे देखो और ले लो।
तो वो मतलब कुछ देर के लिए तो शांत हो गई, नहीं मुझे नहीं चाहिए, इसकी क्या ज़रूरत है, ये वो। और वो मोमेंट मेरे लिए बहुत प्यारा मोमेंट था, वो मैं एक्सप्रेस नहीं कर सकता, चाहे कुछ हो जाए मैं नहीं कर सकता उसको एक्सप्रेस। तो मेरी यूट्यूब की जर्नी तो कुछ इस तरीके से ही शुरू हो गई थी। मैंने सोचा था मेरे को सिर्फ एक पार्ट टाइम के लिए शुरू करना है ताकि मैं अपने घर को सपोर्ट कर सकूं, लेकिन अब ये जो है मेरी मेन इनकम की सोर्स बन चुकी है। अब आप लोग भी चाहते होंगे कि आप लोग भी यूट्यूब पे शुरू कर सको अर्निंग करना, तो मैं आज आप लोगों को कुछ बताना चाहूँगा, कुछ टिप्स और कुछ गाइड देना चाहूँगा जिससे आप भी यूट्यूब पे आ सकते हो और पैसे कमाना शुरू कर सकते हो। अगर आप यूट्यूब पे आना चाहते हो तो सबसे पहले आपको जो भी इंटरेस्ट है ना उससे रिलेटेड ही आपको वीडियोस बनानी चाहिए, क्योंकि अगर आपका इंटरेस्ट है लाइक टेक में और अगर आप बना रहे हो व्लॉग तो वो नहीं चलेगा, क्योंकि आप जो है उसको लॉन्ग टर्म तक कर नहीं पाओगे। तो आपका इंटरेस्ट होना बहुत ज़रूरी है। यूट्यूब पे ग्रो करने के लिए कंसिस्टेंसी बहुत मैटर करता है। मैंने हज़ार से ज़्यादा वीडियोस बनाई हैं, तब जाके मुझे थोड़ा बोलना भी आया है, और मैं वीडियोस को धीरे धीरे जब आप बनाओगे तो आपको एडिटिंग, आपको थंबनेल, बोलना, ये सब आप सीख जाओगे, तब धीरे धीरे वीडियो में इंप्रूवमेंट आएगा, उसके बाद आप ग्रो कर पाओगे। तो मैं आपको रिकमेंड यही करूंगा, आप इक्विपमेंट्स पे कोई ध्यान मत दो, क्योंकि मुझे याद है जब मैंने यूट्यूब अपना शुरू किया था, वो लेनोवो का फ़ोन, मैं एक सिलेंडर के ऊपर दो बाल्टियां रख के उसके बीच में हेडफोन लगा के वहां पे अपना फ़ोन फंसा के मैं शूट करता था। मेरे पे ट्राइपॉड के लिए भी पैसे नहीं थे, तीन चार सौ रुपये का ट्राइपॉड आता है, तो वो भी मेरे पास नहीं थे कि मैं ट्राइपॉड एक ले लूँ। मैंने माइक भी नहीं लिया था, मैं विदाउट माइक यूज़ करता था। बट आज तो डेढ़ सौ रुपये का अगर आपको सिर्फ फ़ोन के लिए माइक चाहिए तो वो यूज़ कर सकते हो। बाकी आपको कोई इक्विपमेंट्स लेने की ज़रूरत नहीं है। आप शुरू करो, आप वॉइस ओवर की वीडियोस बनाओ, वहाँ से भी शुरू कर सकते हो। उसके लिए आपको कोई कैमरा की भी ज़रूरत नहीं है, आपको जो है सिर्फ माइक की ज़रूरत है, या फिर अगर आपके पास एक ईयरफोन है आप उससे भी काम शुरू कर सकते हो। एक जो मैं प्रो टिप देना चाहूँगा, अब 2024 आ गया है, इसमें बहुत तगड़ी एडिटिंग काम करेगी। अगर आप फास्ट पेस एडिटिंग करोगे जिससे लोग एंगेज रह सकें, तब आप जाके यूट्यूब पे जल्दी ग्रो कर पाओगे। ऐसे बहुत सारे अभी चैनल्स खुले हैं जिनकी एडिटिंग के चक्कर में ही वो ज़्यादा ग्रो कर पा रहे हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, मैंने हज़ार से ज़्यादा वीडियोस बना दी थी और मैंने तब भी क्विट नहीं किया था क्योंकि मुझे मज़ा आ रहा था वीडियो बनाने में। तो आपको भी यही टॉपिक सेलेक्ट करना है ऐसा जिसमें आपका इंटरेस्ट हो, क्योंकि आपको मज़ा आना चाहिए काम करने में। क्योंकि बहुत सारे लोग ना बीच में यूट्यूब छोड़ देते हैं और उनका रीज़न यही होता है कि वो बोर हो जाते हैं क्योंकि उनको पैसे नहीं मिल रहे हैं। अगर आप ये चाहते हो आपको इंस्टेंट पैसा मिले तो भाई यूट्यूब आपके लिए नहीं है, आपको इंस्टेंट पैसा यहाँ से नहीं मिलेगा। अगर आप कंसिस्टेंसी के साथ यहाँ पे काम करोगे तो आपको अच्छी ग्रोथ मिलेगी। और जब वो हंड्रेड के पे दो चीज़ मिलती है हमें, एक नाम के आगे एक टिक मिलता है जिसको वेरिफिकेशन बैच कहते हैं, और साथ में एक सिल्वर प्ले बटन मिलता है। वो सिल्वर प्ले बटन की जो वैल्यू है ना, वो मतलब एक लाख, दो लाख, पांच लाख से कहीं ज्यादा है। वो एक बटन जो है ना, बहुत अमेजिंग फीलिंग होती है। मेरा भी एक सपना था कि मैं कम से कम दो बटन लेके आऊँ, चाहे वो गोल्डन और सिल्वर हो, चाहे वो दो सिल्वर हो, बट मुझे दो बटन चाहिए, तो मैं उसके लिए काम कर रहा हूँ। और आपको भी करना पड़ेगा अगर आपको ग्रोथ चाहिए तो। आप अगर बीच में हार मान लोगे तो आप जो है यहाँ पे ग्रो नहीं कर पाओगे। तो जैसे मैं जोश टॉक देखते देखते जोश टॉक पे आ भी गया, तो आप लोग भी मुझे पता है जोश टॉक देख रहे होंगे और आप में से बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि काश मैं भी इसकी जगह होता। तो डेफिनेटली आप लोग भी एक दिन जोश टॉक पे आओगे और आपको भी वही फील होगा जो आज मुझे यहाँ पे हो रहा है। तो thank you josh talks मुझे यहाँ पे इन्वाइट करने के लिए और इस अपॉर्चुनिटी के लिए।
इसने इसने ढेर सारा इंस्पायरिंग स्टोरी एक से एक बढ़ के बिहारी के एकरा पर देखेला मिलतो, जेकर नाम है josh Talks Bihar. तो josh Talks Bihar के भाई बढ़िया से सब्सक्राइब वब्सक्राइब कर ले हूँ, घंटा उंटा दबा दे हूँ कि नोटिफिकेशन आते रहे। अरे जब मन होले उदास तो खोल लेल की josh Talks Bihar, ओकर बाद देखल की मन के तरोताजा कैलके, एकदम मोटिवेशन लेलके, काम शुरू कैलके, सफलता कैसे नहीं मिलते, एकदम मिलते, झंडा गाड़ देबो।